अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। आज के इस वीडियो में आपको capital smart city में जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है वो है कि capital smart city का जो M-2 पे Interchange है वो कब बनेगा और capital smart city की मार्केट वैल्यू में जो जंप्स हैं वो कब तक आएंगे। जिस तरह के Lahore Smart City की मार्केट वैल्यू में एक बड़ा जंप रिसेंटली रिसेंट डेज़ में लॉन्च होने के बावजूद देखने में आया कि उसका ओन और जो प्रॉफिट है वो capital smart city को भी क्रॉस कर गया, जो कि पहले प्रोजेक्ट लॉन्च किया था बैक इन 2017 2018, उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट्स पे मार्केट उसकी चली गई। तो इसकी जो सबसे बड़े जंप आने की रीज़न है वो ये है कि अभी यहाँ पे capital smart city में Interchange नहीं है एंड Lahore Smart City में आप एक्सेस कर सकते हैं जीटी रोड से और उसका सामने आप लेट से रिंग रोड से गुजरते हैं तो आपको डायरेक्ट रिंग रोड से Lahore Smart City की साइट नज़र आती है। तो सबसे जो कॉमन पूछे जाने वाला सवाल है कि Interchange पे कंस्ट्रक्शन का आगाज़ कब होगा। सोसाइटी इंतजामिया से जब भी इस बारे में कोई सवाल किया जाता है, सोसाइटी इंतजामिया की तरफ से एक सिंपल सा जवाब दिया जाता है कि हमने अपना क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया है, यानी Interchange के लिए जो रिक्वायर्ड लैंड थी 457 कनाल एंड 16 मरला, वो हमने नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम पर ट्रांसफ़र करवा दी है। एंड सेकंड, Interchange के अलावा जो उसका एनओसी था, फ्रॉम the उसके एनओसी की फ़ीस होती है, जो आपका अप्रूव्ड एनओसी होता है सोसाइटी का, उसका जो seventy seven thousand five hundred five kanal इसका अप्रूव्ड एरिया था इनिशियल एनओसी, और उसको मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी थाउजेंड पर कनाल कर लें कि फ़ीस होती है, यानी कि जितने का एनओसी है उतने को मल्टीप्लाई बाय साठ हज़ार कर लें, यानी साठ हज़ार पर कनाल के हिसाब से आपको चार्जेस पे करना पड़ते हैं एनएचए को to get the interchange on the main M two motorway. तो अभी सोसाइटी की तरफ से जो है उसका कोई आंसर नहीं दिया जाता, बट मैंने अपने सोर्सेज पे नेशनल हाईवे अथॉरिटी से चेक करवाया, क्योंकि मैं ओवरसीज़ प्राइम की रिसेंट डेज में मैंने पूरी सीरीज़ रिकॉर्ड की थी, तो 90% मेम्बरान के जो सवाल होते थे Interchange पे काम कब स्टार्ट होगा, Interchange पे काम कब स्टार्ट होगा। तो Interchange के हवाले से जो आज की वीडियो में इसमें एक्सप्लेन करता हूँ, ये मैंने अपने ओन पे ही अपने सोर्स पे वेरीफाई किया है। I might be wrong, क्योंकि जिन्होंने मुझे वेरीफाई करके दिया है उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट है capital smart city के अंदर and he is serving in National Highway Authority. तो उन्होंने कहा कि ये बातें जो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा, ये बातें मुझे उन्होंने एक्सप्लेन की हैं, तो मैं I can't name him, तो अदरवाइज़ उन्होंने तमाम चीज़ें मुझे बताई हैं वो काफ़ी हद तक ऑथेंटिक फील होती हैं। मैं आगे इस हवाले से आपको जाके वीडियो में मैप एक्सप्लेन करता हूँ चीज़ें, और साथ साथ मैं आपको Interchange की तमाम डिटेल्स आगे एक्सप्लेन करता हूँ। इस वक्त हम में capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो Interchange की लोकेशन है वो ये पॉइंट बनता है। अब अगर बात करें इस वीडियो में जितनी मैं डिटेल्स एक्सप्लेन करूँगा, इन तमाम चीज़ों की मेरे पास कोई कंक्रीट एविडेंस नहीं है, कोई रिटर्न या जो ऑफिशियल लेटर होता है किसी भी सोसाइटी का या एनएचए का या ऑफिशियली सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से कुछ भी अनाउंस किया जाता है, सो नथिंग ऑफिशियल। तो ये जितनी बातें इस वीडियो में करूँगा that is only word of mouth, जो मुझे एनएचए के एक ऑफिशियल ने एक्सप्लेन किया, क्योंकि उनकी अपनी smart city में काफ़ी ज़्यादा हैवी इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो मुझसे टाइम टू टाइम, क्योंकि उन्होंने मेरे थ्रू बाय किया था प्लॉट, तो टाइम टू टाइम मुझसे बात करते रहते हैं अबाउट the Interchange और जो मीटिंग्स वगैरह में बातें होती हैं तो उस हवाले से। तो तमाम चीज़ें इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल Interchange की लोकेशन क्या होगी, उसमें जितनी डिटेल्स बाकी हैं, एंड smart city का मोटरवे फ्रंट कितना बनता है इस इस एरिया से लेके यहाँ तक जो टोटल फ्रंट बनता है मोटरवे पे वो एक्सप्लेन करूँगा। ये बेसिकली मैप की ब्रीफिंग के हवाले से ज़्यादा वीडियो है और बाकी जो Interchange की ऑन ग्राउंड डेवलपमेंट हो रही है उस हवाले से बताऊँगा इस वीडियो में। अब सबसे पहले जी Interchange की जो अगर मैं बात करूँ बिफोर इससे कि Interchange की टोटल लोकेशन कितनी है, किस पॉइंट बन रहा है मोटरवे पे जो smart city का फ्रंट है मैं आपको वो एक्सप्लेन करता हूँ। ये मोटरवे पे इस पॉइंट से smart city की प्रीमिसेस स्टार्ट होती है। इस पॉइंट से अगर हम बात करें इस पॉइंट से आगे जो टोटल मोटरवे फ्रंट बनता है smart city का और Interchange को मिला के आगे तकरीबन काउंट किया जाए थर्टीन किलोमीटर प्लस का फ्रंट है smart city के पास जो मोटरवे पे आएगा। अभी ऑफिशियली जो लैंड एक्वायर है या जहाँ पे काम हो रहा है तकरीबन thirteen point nine zero kilometre का फ्रंट है जो smart city का मोटरवे के ऊपर बनता है, M-2 motorway के ऊपर। अगर मैं इस चीज़ को हटा दूँ यहाँ से और इस चीज़ के अलावा मैं आपको एक्सप्लेन करूँ कि इसके लिए एक Interchange जो है वो यहाँ पे आ रहा है और फ्यूचर में हो सकता है दूसरा Interchange इस पॉइंट पे आए, but nothing sure yet, nothing concrete yet. अभी तक ये Interchange नहीं बना, दूसरे Interchange की बात करें तो वैसे ही फजूल लगता है। तो जो पहला Interchange है ये मोटरवे पॉइंट नंबर 332, 333 पे बनेगा। इसके अगर मैं लैंड की बात करूँ तो ये गूगल अर्थ सैटेलाइट इमेजेस अभी जो देख रहे हैं आप, ये सैटेलाइट इमेजेस अपडेटेड नहीं है, ये जुलाई 2021 की इमेजेस हैं। इसमें एज सच कोई गूगल की तरफ से इमेजेस को I think four months या थ्री मंथ्स के बाद रिवाइज़ किया जाता है। फॉर the time being जो इमेजेस अवेलेबल हैं इंटरनेट पे, गूगल सैटेलाइट पे, वो आपको इमेजेस जुलाई 2021 की मिलती हैं। इन इमेजेस के मुताबिक यहाँ पे Interchange होगा और Interchange के साथ जो यहाँ पे साइट पे ऑफिसेज बनते हैं, जिसमें यहाँ पे एफ डी एच की ब्रांडिंग के साथ ये ऑफिस है, इसके अलावा एफ डी एच की ब्रांडिंग के साथ ये ऑफिस है, यहाँ पे साइट की जो smart city के अपने इंतज़ामिया के ऑफिसेज हैं, यहाँ प्रोजेक्ट मैनेजर्स जहाँ बैठते हैं, सारा काम डिसाइड होता है यहाँ पे, वो यहाँ पे ऑफिसेज हैं। और पीछे इसकी बैक साइड पे कुछ ब्राउनिंग का एरिया, काफ़ी एरिया की लैंड जो है उसकी ब्राउनिंग की जा चुकी है, तो ये वाला एरिया भी smart city के पास है। अगर हम बात करें कि 13.90 का फ्रंट और मोटरवे पर एक Interchange, इसकी जो पहला पॉइंट बनता है, स्टार्टिंग पॉइंट smart city की प्रीमिसेस का यहाँ से कहीं स्टार्ट होता है और Interchange की लोकेशन है वो ये वाले पॉइंट बनती है। ब्रांडिंग के साथ साथ यहाँ पे भी आपको smart city, अगर आप मोटरवे से गुजरते हैं तो एफ डी एच की ब्रांडिंग के साथ यहाँ भी रूम्स नजर आएंगे। It means कि ये एरिया भी प्रिक्योर्ड लैंड है और यहाँ पे भी Interchange की जो ज़मीन जमा कराई गई है नेशनल हाईवे अथॉरिटी को, that is four hundred fifty seven thousand, four hundred fifty seven and चार सौ सत्तावन कनाल पंद्रह मरले, चार सौ सत्तावन कनाल पंद्रह मरले अगर टोटल लैंड देखी जाए तो Interchange की नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम पे ट्रांसफ़र करवाई जा चुकी है और ये प्रॉपर्टी अब नेशनल हाईवे अथॉरिटी की होगी जब Interchange बनेगा। इस Interchange का नाम capital smart city Interchange होगा, बट ये प्रॉपर्टी नेशनल हाईवे अथॉरिटी यानी जो ओन करता है इसको प्रोजेक्ट को, पूरे M-2 को, उस कंपनी के नाम पे होगा। तो ये Interchange smart city के लिए स्पेसिफिक होगा, डेजिग्नेटेड होगा, बट ओनरशिप इसकी जो होगी that that would be with national highway authority. इसके लिए जो पूरा प्रोसेस है वो काम कुछ यूँ करता है कि smart city के पास टोटल जो लैंड थी, इनिशियल एन ओ सी था that was seven thousand five hundred five kanal और बाद में इसका एन ओ सी जो है उसमें एक्सटेंशन की गई तो उसकी seven thousand five hundred five kanal plus sixteen thousand six hundred and two kanal को ऐड करें तो twenty four thousand one hundred seven kanal बनता है। इसकी जो एन एच ए को फीस पे की पे की गई वो बनती है सिक्सटी थाउजेंड, तो आपकी टोटल जो एन एच ए को अमाउंट जा चुकी है इससे पहले वो जा चुकी है तकरीबन एक अरब और चवालीस करोड़ रुपया जो एन एच ए को ऑलरेडी पे किया जा चुका है इस Interchange की मद में। अब सोसाइटी की तरफ से आपको सिर्फ Interchange का अप्रूवल लेटर और बाकी जो चीज़ें हैं वो दिखाई जाती हैं, इसके अलावा कोई कंक्रीट बात नहीं की जाती।
चूँकि मैं सोसाइटी के ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ तो मैं यहाँ पे जितनी बातें कर सकता हूँ वो डेफिनेटली मेंबर्स के लिए हो सकती हैं जिन्होंने ऑलरेडी ओवरसीज़ रहते हुए, दूसरे मुल्क में रहते हुए पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया और उनको अपनी इन्वेस्टमेंट को फॉलोअप नहीं मिलता, तो ये बेसिकली उन मेम्बरान के लिए है कि उनको एक प्रॉपर फीडबैक मिल जाए कि अभी उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है, जब बनेगा तब बनेगा। मुझे नहीं पता कि उन्होंने मुझसे बात कर दी है Interchange की, नेक्स्ट वीक बनता है या नेक्स्ट वीक इसमें अप्रूवल की बात होती है या बोर्ड मेंबर्स की बिडिंग के लिए जो बात जाती है या नहीं जाती, whatever the case may be, but मेम्बरान के लिए कुछ ना कुछ अपडेट इस Interchange के हवाले से ज़रूरी थी। तो ओवरऑल Interchange की अपडेट ये है कि नेक्स्ट वीक, लास्ट वीक एक बोर्ड मीटिंग हुई थी नेशनल हाईवे अथॉरिटी की बोर्ड मेंबर्स की, उसमें ये डिस्कशन में पॉइंट आया था capital smart city का Interchange, और इस Interchange के लिए अभी नेक्स्ट वीक की बोर्ड मीटिंग है, दोबारा इस पैनल बोर्ड मीटिंग में ये पॉइंट डिस्कस किया जाएगा, जिसमें काफ़ी हद तक चांसेस हैं, इस रेशो की अच्छी उम्मीद है कि smart city को माइट भी Interchange के लिए अप्रूवल मिल जाए। अप्रूवल अगर मिल जाता है तो उसके बाद जो प्रोसेस है वो बड़ा सिंपल हो जाएगा, यानी कि अप्रूवल से मुराद है कि बिडिंग के लिए smart city के लिए जो Interchange की बिडिंग होगी उसका टेंडर आउट हो जाए। अभी तो अप्रूवल तो ऑफिशियली एनओसी जो है वो ऑलरेडी मिल चुका है, लेकिन इसका जो ऑफिशियल टेंडर है जिसका आपने अखबार में ऐड देखना है, अखबार में ऐड में कहा जाएगा कि हमें टेंडर दरकार हैं मुख्तलिफ कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ की तरफ से या मुख्तलिफ डेवलपर्स की तरफ से कि इस Interchange कंस्ट्रक्शन पे हमें क्या बिड देते हैं। तो अगर वह टेंडर आउट हो जाता है तो उस टेंडर आउट होने का मतलब है कि अगले दो से तीन महीने के अंदर अंदर smart city के अंदर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि इसकी मार्केट जो है, जैसे Lahore Smart City की मार्केट है रेजिडेंशियल प्लस कमर्शियल प्लॉट्स की, वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्परस है, उसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। जिन लोगों ने टाइमली वहाँ पर इन्वेस्ट किया they are getting really good benefits over there. Smart city में ऑन the other hand दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार सत्रह अठारह से स्टार्ट हुआ था, दो हज़ार बाईस आ गया, इनफैक्ट पहला महीना दो हज़ार बाईस का। अभी तक ऐसा कोई जो ओवरसीज़ ईस्ट के अलावा, ओवरसीज़ ईस्ट या फिर कुछ कह लें जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं, ऐसा कोई कंक्रीट रीसेल के आपको बहुत ज़्यादा डिमांड नज़र नहीं आती। उसकी रीज़न ये कि smart city तक एक्सेस करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तगोदो करनी पड़ती है। वो कुछ इस तरह से करनी पड़ती है कि ये Islamabad का सेंटर पॉइंट है। तो अगर मैं सेंटर पॉइंट से डिस्टेंस कंपेयर करूँ, मैं इस वीडियो में तमाम चीज़ें डिटेल से एक्सप्लेन करूँगा ताकि आप लोगों को एक क्लियरेंस मिल जाए कि ये ओवरऑल चीज़ें काम कैसे करती हैं, कि यहाँ की जो वैल्यू है वो क्यों अच्छी नहीं हो रही और बाकी प्रोजेक्ट्स की जो वैल्यू है एज़ कम्पेयर टू बाकियों की एक्सेस वाइज, क्योंकि बड़ी मैटर करती है ये लोकेशन, तो आपको उसमें तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अभी फॉर the time में अगर आप एक्सेस करते हैं M-2 motorway को, तो आपको smart city की प्रीमिसेस स्टार्ट होने के लिए, यानी अगर मैं प्रीमिसेस की सिर्फ बात करूँ, प्रीमिसेस के स्टार्टिंग पॉइंट के लिए जो आपको डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, अभी एंट्रेंस होने के लिए तो फिर ज़ाहिर सी बात है डिस्टेंस ज़्यादा लगता है, एटलीस्ट 34.50 किलोमीटर आपको चाहिए smart city की प्रीमिसेस स्टार्ट होने तक। जो Interchange की प्रीमिसेस हैं ये बन जाती हैं छत्तीस पॉइंट पच्चीस किलोमीटर, यानी thirty six point two five kilometre. ये एरिया बनता है जीरो पॉइंट से आज की डेट में जब smart city का Interchange स्टार्ट होगा तो ये एग्जैक्ट एक्यूरेट डिस्टेंस है। आप गूगल अर्थ पे से खुद भी मेजर कर सकते हैं, कोई इसमें बड़ी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बट इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए आज की डेट में हमें क्या करना पड़ता है कि इस पॉइंट से आगे मोटरवे पे यही पॉइंट आगे कंटिन्यू करते जाएँ, यानी मैं इसको आगे ड्रॉ कर दूँ मैप को अगर, तो मैं यहाँ पे एग्जैक्ट बाय रूट नहीं जा रहा ताकि सिर्फ जस्ट एक अजम्पशन देने के लिए कि आप लोगों को कितना डिस्टेंस कवर करना पड़ता है साइट पे जाने के लिए। फॉर द टाइम बीइंग जो डिस्टेंस आपको कवर करना पड़ता है smart city में एंटर होने के लिए, that is around 76.26 kilometre. यानी जहाँ कहाँ पे एक तरफ 34 किलोमीटर है, एक तरफ तकरीबन 76.26 किलोमीटर है। इवन तो ये एक्यूरेटली ड्रॉन नहीं है, एक्यूरेटली ड्रॉन से मुराद के बिल्कुल कंप्लीटली उस तरह मैंने मैप के मुताबिक ड्रॉ नहीं किया जिस तरह रूट गुजर रहा है। Just to give you an assumption, वरना एक्यूरेटली ड्रॉ करने में ये वीडियो की लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। अभी आपको 76.26 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ता है सिर्फ smart city की प्रीमिसेस में एंटर होने के लिए। अगर ये डिस्टेंस आज की डेट में कट होकर 34.26 किलोमीटर हो जाए अगर, तो डेफिनेटली ये जो smart city की डिमांड है रीसेल में, क्योंकि एयरपोर्ट की प्रीमिसेस में आता है, एयरपोर्ट से बिल्कुल नज़दीक है, यहाँ पे Interchange हो अगर तो आप within five minutes airport reach कर सकते हैं, और एयरपोर्ट के साथ सोसाइटीज़ हैं वहाँ भी एक्सेस मिल जाएगी। और यहाँ से सिग्नल फ्री कॉरिडोर है कि आप जीरो पॉइंट तक बड़ी आसानी से इस पॉइंट तक एक जी नाइन का और जी इलेवन का बस दो सिग्नल आते हैं, और यहाँ तक बड़ा इजी एक्सेस करते हैं सेंट्रल Islamabad डाउनटाउन में, और इसके अलावा new Islamabad airport, top city, Mumtaz city और जितनी सराउंडिंग में सोसाइटीज़ हैं वहाँ बड़ा इजी एक्सेस कर सकते हैं। तो Interchange की इंपॉर्टेंस इस लिहाज से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक Interchange नहीं आएगा smart city के अंदर एज सच मार्केट की वैल्यू इंक्रीज़ नहीं करेगी। मैंने I think Interchange इस पॉइंट को ड्रॉ किया था, बट यहाँ से तकरीबन एक दो किलोमीटर और ऐड कर लें तो thirty six thirty eight kilometre का गैप बनता है आपका M two motorway interchange का। जब ये कंप्लीट होगा तब smart city की एक्चुअल मार्केट रीसेल जंप करेगी, अदरवाइज जो smart city की रीसेल है इसी तरह लैग करेगी जिस तरह लाहौर की जंप की रीसेल वैल्यू, वो इसलिए कि आपको इस लाहौर ईस्टर्न बाईपास से डायरेक्ट खड़े होकर साइट नज़र आती है, डेवलपमेंट नज़र आती है। लास्ट ईयर मई में मशीनरी मूव की गई थी वहाँ पे, मई 2021 में, और दिसंबर 2021 तक वहाँ साइट पे विलास भी स्टार्ट हो गए हैं, यानी फुटपाथ, सड़कें और ये वो जितनी प्लांटेशन वगैरह हो गई है और विलास की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे एक्सेस नहीं है, वहाँ तक आप जीटी रोड से बड़ा आसानी से चक 44 के थ्रू एक्सेस ले सकते हैं Lahore Smart City में। यहाँ तक आप एक्सेस लेने के लिए आपको 76 किलोमीटर का डिस्टेंस चाहिए फ्रॉम द जीरो पॉइंट, तो ये बहुत बड़ा डिस्टेंस है, ये नॉमिनल डिस्टेंस नहीं है, थोड़ा बहुत डिस्टेंस नहीं है। तो आपको जब इतना बड़ा डिस्टेंस होता है तो डेफिनेटली जब आप किसी इंडिविजुअल को रीसेल में फाइल कहते हैं बेचने के, तो वो इंडिविजुअल कहता है भाई अभी साइट पर बहुत दूर है, जब Interchange बनेगा ये डिस्टेंस कट होगा तो इसकी मार्केट वैल्यू जंप करेगी। अब इस वीडियो में जी Interchange की next next week board meeting है, उसके हवाले से एक्सप्लेन करता हूँ कि next week capital smart city के हवाले से नेशनल हाईवे अथॉरिटी की एक बोर्ड मीटिंग है, जिसमें इस पॉइंट को शायद आने वाले दिनों में बिडिंग के लिए अखबार में इश्तहार दे दिया जाए कि smart city का जो एम टू पे Interchange है उसी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ किया जाए। जब ये कंस्ट्रक्शन का अगर लेट से ऐड आ जाता है, सिर्फ ऐड आने के बाद ही मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करेगी, क्योंकि smart city के आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा इवेंट्स होने वाले हैं। एक तो इसकी फरवरी में बैलेटिंग है, जो ओवरसीज सेंट्रल की बैलेटिंग है, उसके बाद सेकंड बैलेटिंग मई में है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू की, जो यहाँ पे फॉल करता है, सॉरी यहाँ पे फॉल करता है, इसकी मई में बैलेटिंग है, इसकी फरवरी में बैलेटिंग है, विलास की बैलेटिंग जो यहाँ पे फॉल करते हैं, कुछ जो विलास डेवलप हो रहे हैं ये वाले विलास, और इसके अलावा हार्मनी पार्क ईस्ट की, और बाद में मई में जो बैलेटिंग है इस पॉइंट की भी है, ओवरसीज़ प्राइम की बैलेटिंग भी है मई में। तो काफ़ी ज़्यादा इवेंट्स हैं जो आने वाले दिनों में 2022 में smart city के हवाले से प्लान्ड हैं। इन इवेंट्स के साथ साथ अगर Interchange भी आ जाता है तो smart city की रीसेल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करेगी। तो जिन मेम्बरान की इन्वेस्टमेंट है capital smart city के अंदर, उस जहाँ उन्होंने इतना होल्ड किया, डेफिनेटली अगर थोड़ा टाइम और होल्ड करते हैं तो they can expect very good profits in resale. अभी आज की डेट में smart city की रीसेल उतनी एक्टिव नहीं है जितनी एक्टिव smart city के प्रोजेक्ट के साथ, जिस तरह ब्रांड का नाम है हबीब फ्रिक लिमिटेड, जिसने मोटरवे M-2 बनाई है, उस तरह से smart city की एप्रिसिएशन आपको नज़र नहीं आती। एच आर एल की अगर आपने प्रोग्रेस रिपोर्ट देखनी है तो आप लाहौर में देख सकते हैं कि लाहौर में विद इन नो टाइम, यानी फरवरी में प्रोजेक्ट लॉन्च होता है, मई में मशीनरी मूव करती है एंड दिसंबर तक दो ब्लॉक्स जो है रेडी भी कर दिए जाते हैं, ऑलमोस्ट 1600 टू 800 प्लॉट्स बनते हैं और मार्च में उसकी पहला पोजेशन भी ऑफर किया जा रहा है। यानी मई में मशीनरी मूव करती है, फेब में एनओसी आता है, 9 महीने के अंदर अंदर मशीनरी मूव करने की आपको पहला पोजेशन साइट पे दिया जा रहा है, जो कि एक रिकॉर्ड टाइम है। इससे ज़्यादा अच्छी डेवलपमेंट एच आर एल की तरफ से जितनी दिखाई गई लाहौर में, एक्सपेक्ट करते हैं कि जब Interchange बन जाएगा तो यहाँ पे इस तरह की डेवलपमेंट दिखाई जाएगी। आज की डेट में तो आपको इस तरह से डेवलपमेंट देखने में नज़र नहीं आती। तो जब नेक्स्ट वीक इसके बारे में कोई नई अपडेट आएगी या कुछ भी अपडेट मेरे पास आती है, मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में बताया कि ये इसमें कोई बात भी ऑफिशियल नहीं है, इवन दो ये सारी बातें वर्ड ऑफ माउथ पे हैं, जो मुझे कहना चाहिए कि बोर्ड मेंबर ने, जिनकी इन्वेस्टमेंट काफ़ी बड़ी तादाद में है smart city के अंदर, उनकी तरफ से बताई गई हैं। तो जब वो मेरे पास कंक्रीट एविडेंस आएगा, डॉक्यूमेंटेड प्रूफ आएगा, तो मैं इंशाल्लाह वो भी अगली वीडियो में लाजमी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा। Again back to real time footage, इस वक्त स्क्रीन पे जो आप फुटेज देख रहे हैं ये ओवरसीज सेंट्रल का डॉक्टर इनक्लेव है। अभी इसका नया ब्लॉक का नाम क्या रखा जाता है I don't know, लेकिन इस जगह पे यहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है। जब Interchange आएगा तो सबसे ज़्यादा जो मार्केट में आपको बड़े जंप्स रीसेल में देखने आएंगे वो ब्लॉक होगा ये वाला ब्लॉक, क्योंकि इस ब्लॉक की सबसे ईजी एक्सेस होगी Interchange के साथ। क्योंकि Interchange पे जब एंटर होते हैं शुरू में तो शुरू में तो कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, गेट प्रिसिंक्ट के साथ साथ left side right side commercial हैं। पहले राइट पहले Interchange की राइट साइड पे यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस हैं, 2500 कनाल एरिया वो बन जाता है। उससे आगे फिर दोबारा आपको यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस मिलती हैं, न्यूटेक यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस के साथ आपको हॉस्पिटल की प्रीमिसेस मिलती हैं, National Institute of Health and Medical Research Centre, और इसके अलावा आपको हार्ले स्ट्रीट मेडिकल क्लिनिक की प्रीमिसेस मिलती हैं। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जो उनका रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से कोई ताल्लुक नहीं है। यहाँ पे जितनी चीज़ें बनेंगी ओवरसीज़ सेंट्रल में जो पहला रेजिडेंशियल ब्लॉक होगा, जिसकी अभी आपको स्क्रीन पे कारपेटिंग भी नज़र आ रही है, this video was recorded on twenty second of December twenty twenty one. ये लास्ट ईयर की, लास्ट ईयर कह रहे हैं कि मतलब तकरीबन दो तीन हफ्ते पुरानी फुटेज है जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ। अभी अपडेटेड फुटेज इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं जाके साइट पर रिकॉर्ड करूँगा। मुझे हार्मनी पार्क ओवरसीज़ का बहुत ज़्यादा मेंबर्स ने कहा है, मैं उसकी भी बनाऊँगा वीडियो, और जो विलास की अपडेट है मैं इंशाल्लाह उसके हवाले से भी तमाम डिटेल्स आने वाली वीडियोज़ में एक्सप्लेन कर दूंगा। अभी जो सबसे ज़्यादा रैपिडली दो जगहों पे काम हो रहा है, आ, मैंने ओवरसीज़ प्राइम की पूरी सीरीज़ बनाई है, starting from block A till block L. L block की नहीं बनाई, सॉरी मैंने लास्ट ब्लॉक के की बनाई थी, एल ब्लॉक की और जो एम ब्लॉक है इनकी रहती है। बाकी जितने ब्लॉक्स की वीडियो है मैंने पोस्ट कर दी हैं ओवरसीज़ प्राइम के हवाले से। अभी जो बचे कुछ ब्लॉक हैं, इसमें ओवरसीज़ प्राइम में दो ब्लॉक हैं, उनकी वीडियो बना दूंगा। और इसके अलावा Harmony Park overseas east, overseas central और इसके अलावा गोल्फ कोर्स में काफ़ी ज़्यादा मैसिव तादाद में जो मशीनरी को मूव किया गया है उसके हवाले से, इवन जो गोल्फ कोर्स के अंदर एक दो प्रोजेक्ट्स हैं जिनके बारे में कोई गुमान नहीं था, कोई एक्सपेक्टेशन नहीं थी, बट उनकी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ भी कर दिया गया है। उसके हवाले से भी आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ट्राई करूँगा कि मैं डिटेल से वीडियो बना दूँ कि ये जो गोल्फ कोर्स के अंदर नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं इनका पर्पज़ क्या है। अब सेकेंडली मुझसे बहुत ज़्यादा सवाल पूछा था कि अभी ओवरसीज़ सेंट्रल की जब बैलेटिंग होगी तो उसके बाद क्या प्राइसेस में जंप आएंगे। आपकी प्राइसेस की जो अप्रिसिएशन है that is totally dependent on interchange. मैंने जैसे अभी पिछले मैप में एक्सप्लेन किया है कि right now you have to cover the distance of around 76.26 kilometre from the main zero point. अभी मैंने रैंडम काउंट किया है। अगर Interchange के बाद डिस्टेंस ये कट होता है, इवन कच्चा रास्ता मिलता है तो डिस्टेंस कट होकर that would be half, thirty four point something kilometre. इतना डिस्टेंस हो तो आपकी एप्रिसिएशन डेफिनेटली डबल से ज़्यादा एप्रिसिएशन आपको देखने में आएगी। लेकिन लेट्स से अगर डिस्टेंस 76.26 ही रहा और Interchange नहीं स्टार्ट होता आने वाले दिनों में, तो फिर एप्रिसिएशन आने के चांसेस भी उतने ही कम है। बट एक्सपेक्टेड है कि लोकेशंस आएंगी, जब पोजेशन स्टार्ट होगा सितंबर में, तब तक Interchange काम कोई ना कोई स्टार्ट हो चुका होगा। फॉर the time being तो बात लारे पे ही है कि अब Interchange स्टार्ट होगा, अभी स्टार्ट होगा। जब इस पर एक्चुअल टाइम पर स्टार्ट होगा Interchange, तो उसके अलावा उस वक्त आप साइट पर इस तरह की चीज़ें एप्रिसिएशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So this was it from today. अगर आप capital smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, www.makaansolutions.com। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।